हेलो बच्चों, उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे। और आपकी बराबर रिक्वेस्ट थी कि सर जो Half Yearly Exam होने वाले हैं उनके लिए मैंने ज़्यादा कुछ पढ़ाई नहीं की है, कुछ गाइडलाइन दे दीजिए, कोई स्ट्रेटजी बता दीजिए। तो मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त स्ट्रेटजी बताने वाला हूं विद इन 5 मिनट्स 6 मिनट्स, और मेरी आपके लिए क्या मदद होगी ये भी मैं दिखाऊंगा, जिससे आपका बहुत ज़्यादा काम बन जाने वाला है। ये वीडियो बेसिकली उनके लिए है जिन बच्चों ने ज़्यादा पढ़ाई नहीं की है या बिल्कुल ही नहीं पढ़ा है और एग्जामिनेशन सर पर आ गए हैं। मतलब किसी के एग्जामिनेशन हो सकता है 20 तारीख से हो, किसी के 25 से हो, किसी के 15 से हो, हो सकता है 30 तारीख को भी हो। और कुछ कुछ स्कूलों में तो एक दो स्कूल ऐसे सुनने में आए जो कमेंट सेक्शन में मैंने पढ़ा कि उनके तो एग्जाम ही हो चुके हैं। खैर उनकी बात छोड़ देते हैं, अधिकतर स्कूल में एग्जामिनेशन होने वाले हैं। तो पहली बात मैं ये बताऊंगा कि आप बिल्कुल अपने पे कॉन्फिडेंस रखिए। जो आप जो समय निकल गया, मतलब अगर आप नहीं पढ़ पाए कुछ, किसी भी वजह से नहीं पढ़ पाए, कोई दिक्कत थी, हेल्थ इश्यूज थे या मन ही नहीं कर रहा है पढ़ने का, कोई भी इशू रहा हो, समय बीत गया बीत गया, लेकिन अब अगर आप डिसाइड कर पाए हैं कि नहीं आज से मुझे लगना है और पढ़ना है, तो ये काम कर जाएगी स्ट्रेटजी आपके लिए। तो फटाफट इस मुद्दे पे आते हैं कि अभी तक हाथ कुछ नहीं लगा है, आगे कैसे रास्ते को लेके चलना है। अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस बनाए रखें, जो समय निकल जाता है उसको वापस नहीं कर सकते, आज से शुरू होंगे तो आगे चल पाएंगे। और ध्यान रखें एग्जामिनेशन बाद भी पढ़ाई चालू रहेगी, बोर्ड एग्जामिनेशन आगे है। तो चलिए फटाफट पहली कुछ बातें करते हैं। जैसे मेरा आप थंबनेल देख रहे हैं, Half Yearly Exam Strategy 9 Days में 90%। 9 डेज क्यों मैंने बोला है, क्योंकि अधिकतर आप किसी भी सब्जेक्ट की बात करें, अगर दो किताब चलती है, जैसे फिजिक्स का एग्जाम्पल ले लें, तो नॉर्मली आपके कोर्स में एक किताब आ रही है चैप्टर 1 से लेकर 8 तक, कुछ जगह रे ऑप्टिक्स भी आ रहा है तो चैप्टर 9 है। अधिकतर लोगों के साथ में कुछ का हेर फेर होगा कि किसी ने लास्ट का एक दो चैप्टर स्कूल वालों ने पढ़ा दिया तो वही पूछ रहे हो। तो ये 9 डेज में 8 चैप्टर्स या 9 चैप्टर्स आप कैसे फिनिश कर सकते हैं और 90% ला सकते हैं। पहले तो आत्मविश्वास बनाए रखें, बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं, सब बहुत अच्छा होने वाला है, बस आज से ही शुरू हो जाएं। स्टार्ट करते वक्त ध्यान रखिएगा, आपको बहुत ज्यादा डिटेलिंग में नहीं पढ़ना है। अगर अब तक कुछ नहीं पढ़ा है तो जिन्होंने पढ़ा है उनके तो बल्ले बल्ले, जिन्होंने पढ़ाई नहीं की है उनको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या बहुत डिटेलिंग में नहीं जाना है। क्या करना है मैं अभी आपको लेके चलता हूं आपके लैपटॉप की स्क्रीन में, वहां दिखाता हूं। तो मैं पहली बात आपके लिए लेके आ रहा हूं, ये देखिए, आ, ये आपको पहली स्लाइड दिख रही है, मैं ये दूसरी स्लाइड आपके लिए सामने लेके आया हूं, ये दिख रहा होगा आपको। देखिए यहां मैं कुछ चीजें लिख के दिखाता हूं। लिखा है अगर अभी तक आपने कुछ ज्यादा नहीं पढ़ा है, मैं इसको थोड़ा सा मोटा लिखना चाहूंगा, ज्यादा नहीं पढ़ा है तो किन बातों के ऊपर आप फोकस कर सकते हैं। सबसे पहले बेटा ध्यान रखिए, अपने टीचर से आपने पक्की तौर पे पूछ लिया होगा कि आपका सिलेबस क्या है। कई बच्चों को कंफ्यूजन बना रहता है कि आठवां चैप्टर आएगा कि नहीं, नौवां चैप्टर आएगा कि नहीं। इस कंफ्यूजन को बिल्कुल बिना डरे प्यार से पोलाइटली अपने टीचर से पूछ लीजिए, वो आपको जरूर बताएंगे। भाई सिलेबस तो बताएंगे ही बताएंगे, कोई उसमें घबराने की बात नहीं, चाहे आप पढ़े हो चाहे ना पढ़े हो। दूसरा, कई स्कूलों में ऐसा होता है, जैसे जब मैं पढ़ता था आपके स्कूल में भी ऐसा होना चाहिए कि जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स रहते हैं वो आपकी लाइब्रेरी में मौजूद होते हैं। तो जो आप जैसे पिछले साल जो हाफ ईयरली हुआ होगा उसमें लाइब्रेरी में जो जो पेपर आपके स्कूल के मौजूद हैं उनका आप नो, नोट कर लीजिए, फोटो खींच लीजिए मोबाइल से, या मैडम से कहिए पेपर की जेरोक्स मुझे करानी है। जो भी आपको आपका स्कूल अलाउ करे इसके ऊपर जरूर फोकस करिए, क्योंकि हर स्कूल में क्या पढ़ाए हैं कितना पढ़ाए हैं उसी हिसाब से आपको पेपर दिया जाता है। तीसरी बात ध्यान रखिए, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, अपने आप से सवाल पूछिए कि अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो क्या स्कूल जाना अभी फायदेमंद है आपके लिए, या आप दस दिन का ब्रेक लेना चाहते हैं। अगर स्कूल में पढ़ाई चल रही है, आपकी समझ में आ रहा है तो बिल्कुल जाइए, और आपको लग रहा है कि भाई जो वो पढ़ा रहे हैं वो तो मैंने पढ़ा ही नहीं, मेरे पल्ले नहीं पढ़ रहा है, तो स्कूल से थोड़ा ब्रेक ले लीजिए। तो ये कुछ तीन एक्शंस मैंने बताए जो आप अपने एंड पे ले लीजिए। और अगर स्कूल नहीं जा रहे हैं तो उसका मतलब है कि आप खूब कस के चपक के पढ़ाई कर रहे हैं, धुआं निकाल देंगे पढ़ के, ऐसा मैं मान के चल रहा हूं। अब मैं बताता हूं पढ़ना कैसे। ये तो हो गई ब्रॉडर कि आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले सिलेबस, सिलेबस की क्लैरिटी लीजिए अपने टीचर से, जो स्कूल में मौजूद है लाइब्रेरी वहां आपके पेपर हो सकते हैं, नहीं है तो टीचर से रिक्वेस्ट कर लीजिए, शायद वो कुछ प्रोवाइड करा दें, कोई बुरी बात नहीं इसमें। और स्कूल जाना जरूरी हो तो ही जाएं, अदरवाइज अवॉइड करें। अब तीसरी बात मैं आगे की करता हूं कि आप किस तरीके से पढ़ेंगे। छोटा सा मैंने फ्लो चार्ट आपके लिए बना दिया है। देखिए, आपको डिटेल में नहीं पढ़ना है, डिटेल में क्योंकि आप तक अभी नहीं पढ़ना है, डिटेल नहीं ना नहीं पढ़ें क्योंकि आपने अभी तक ज्यादा पढ़ाई नहीं की है, तो इस समय डिटेलिंग करेंगे तो वो समय आपका मांगेगा और घबराहट होगी आपको। तो आप किन चीजों पे फोकस करेंगे, देखिए मैं बता रहा हूं। एक तो वन शॉट वीडियो पकड़ लीजिए, फिजिक्स के मेरे पकड़ लीजिए आप, और केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, किसी और चीज का सब्जेक्ट है, उसके लिए जो टीचर पसंद है, जिसकी भाषा आपको समझ में आती है, उसका उस टीचर पे भरोसा करते हैं। ऑनलाइन ही यूट्यूब पर ही आप वन शॉट वीडियो को पकड़ लें। वन शॉट वीडियो दो तीन घंटे में आपका एक चैप्टर फिनिश कर देंगे, एक दिन में आसानी से कर पाएंगे। उसके बाद वन शॉट के बाद आप देखिए मैंने एरो लगा रखा है एनसीईआरटी क्वेश्चंस की तरफ, जो रिवाइज बुकलेट है उसको फॉलो कीजिए, ये लगाइए। एनसीईआरटी एक्सरसाइज आप देखेंगे तो ज्यादा क्वेश्चन अब नहीं रह गए, बस रे ऑप्टिक्स में है कसके और भसड़ वाले क्वेश्चन। बाकी जो आपके पास क्वेश्चंस हैं, किसी में दस हैं, किसी में नौ हैं, किसी में बारह हैं, ऐसे ही किसी में और कम है, तो एनसीईआरटी क्वेश्चन लगा लीजिए। उसके बाद आप पीवाईक्यूज लगा लें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस।
ये फिजिक्स के लिए मैं सारा मुहैया करा रहा हूं, लेकिन जिस भी टीचर पे आप भरोसा करते हैं जो आपकी मदद कर रहा है, ये सीक्वेंस फॉलो करें। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये सीक्वेंस भी आपका ज्यादा टाइम कंज्यूम कर रहा है, आप हड़बड़ी में हैं, डर लग रहा है, तो इसमें से आप सीधे वन शॉट से देखिए, अगर टाइम लेस है आपके पास तो आप वन शॉट के बाद सीधे पीवाईक्यू चले जाएं। ये देखिए एरो देख रहे हैं ना आप, इससे सीधे पीवाईक्यू चले जाएं। सीधे पीवाईक्यू जाने में क्या होगा कि जो क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं बोर्ड में उसका आपको एक फेयर आइडिया मिल जाएगा और वन शॉट से उस पॉइंट पर फोकस कर सकते हैं। फिर समय बचे तो एनसीईआरटी क्वेश्चन करिएगा। एनसीईआरटी क्वेश्चन करना जरूरी बहुत है, लेकिन इस समय आप हड़बड़ाए हैं, समय कम है, पढ़ाई हुई नहीं है, इस वजह से मैं कह रहा हूं कि वन शॉट के बाद जंप कर सकते हैं पीवाईक्यूज, अगर एनसीईआरटी पढ़ने का मौका नहीं मिल रहा है, उसके क्वेश्चन लगाने का मौका नहीं मिल रहा है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात वन शॉट वीडियो के साथ कि आप वेरी शॉर्ट, छोटे नहीं बहुत छोटे की नोट जरूर बनाइएगा, वरना क्या होगा कि आप 8-10 दिन या एक दिन में एक चैप्टर करते हैं, 9 दिन में 9 चैप्टर करके 90% के लिए तैयार होंगे, लेकिन फाइनल डे जब एग्जामिनेशन से 2 दिन पहले, एक दिन पहले आपको रिवीजन चाहिए होगा, तो वो रिवीजन पॉसिबल केवल शॉर्ट नोट से होता है। ये शॉर्ट नोट्स बेटा सही माने में आप खुद बनाएंगे, वेरी शॉर्ट नोट्स की पॉइंट फार्मूला लिख लीजिए, एक एक लाइन लिख लीजिए, मतलब जो जल्दी से बना सकते हैं बना लीजिए। मैं भी आपके लिए डेवलप करा रहा हूं, शॉर्ट नोट्स दूंगा, लेकिन सबसे बेहतर रहता है आप इस शॉर्ट नोट्स अपने हिसाब से बना के काम करा लें। इस चीज को फॉलो करेंगे तो बहुत जल्दी within 9 days you can cover 9 chapters. अब बात यह आती है कि अरविंद सर फिजिक्स के लिए आपकी क्या मदद कर रहे हैं, जो स्ट्रेटजी बताई केवल पंचायत ठान रहे हैं या आपके लिए कुछ मेहनत कर रहे हैं, तो वो उसके लिए मैं लेके आता हूं एक दूसरे विंडो में। देखिए आपके सामने मेरे ख्याल से ये एक शीट दिख रही है, इसे मैंने नाम दिया ऑल Video Library. ये क्या है? All Video Library. मैं यहां लिख नहीं रहा हूं क्योंकि लिख नहीं पाऊंगा, इसमें चलेगा नहीं। इसमें देखिए, ये देखिए वन शॉट आपको दिख रहे होंगे, मेरे ख्याल से ये कर्सर शायद अभी आया नहीं है, अब आएगा। वन शॉट वीडियो आपको दिख रहे हैं, देख रहे हैं ना, Class 12 Physics. ये देखिए सारे प्ले का मतलब है जिस भी आप ऐसे करके जाएंगे, ये देखिए यहां पर ये वो खुल गया है, इसी को क्लिक कर दीजिए, लिंक को काम बन जाएगा आपका, वीडियो चालू हो जाएगा। ऑल Video Library में वन शॉट कर लीजिए, ये पीवाईक्यू है, जिस भी पीवाईक्यू को देखना है आप ऐसे करेंगे, कर्सर तुरंत इस पे क्लिक कर देंगे, वीडियो खुल जाएगा। ये बाजू में देखिए डेरिवेशंस हैं, आपको दिखाई पड़ रहे होंगे। इसके साथ ही ये देखिए एनसीईआरटी सॉल्यूशन पूरे मौजूद हैं जो आपके कोर्स में आना है। इन चीजों को आप यहां से कवर कर सकते हैं बेटा बहुत आसानी से। ये जो चीज है ये कहां से मिलेगी, मैं इसका लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में अटैच कर रहा हूं, कमेंट सेक्शन में अटैच कर रहा हूं, और साथ में जो वीडियो लाइब्रेरी है होम पेज पे, होम पेज पे देखिए तो नीचे एक आपको क्लिक का एक ऑप्शन दिखेगा लिंक्स का, वहां क्लिक करेंगे तो वहां भी दिख जाएगा। मैं देखता हूं अगर मेरे पास उसकी फोटो हुई तो मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। जी हाँ, फोटो है मेरे पास, मैं ये दिखा रहा हूं। देखिए यहां पर ये होम पेज पे जाइए और ये देखिए Arvind Academy के नीचे ये जो लिखा हुआ लिंक, इसे क्लिक कीजिए, पांच लिंक खुल जाएंगे, ऑल Video Library क्लिक कर दीजिए। तो आपको ये लाइब, इससे फायदा क्या होगा इस लाइब्रेरी से बेटा, मैं फिर से लेके आऊं, इस लाइब्रेरी से फायदा क्या है कि आप सारी बात, सारे जो वीडियोस है आपके सामने रहते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिलेगा, स्क्रॉल कर लीजिएगा मोबाइल में, नहीं सोचें कि ये दिख नहीं रहा है पूरे, और कमेंट सेक्शन में भी डालूंगा और आपके लिए मैं इसको होम सेक्शन, होम पेज पे भी मौजूद है। तो आप जरूर ऐसा फॉलो कीजिए, ज्यादा डिटेल ना पढ़िए, अपने ऊपर भरोसा रखिए, आप वन शॉट कवर कीजिए, पीवाईक्यूज लगाइए, एनसीईआरटी भी लगानी जरूरी है, कम क्वेश्चन है लग जाएंगे, फिर भी समय कम है तो अभी के लिए स्किप कर दीजिए। जो भी पढ़िए एक एक लाइन, आधी आधी लाइन जरूर मेंशन कीजिएगा अपने रजिस्टर पे, वरना दिमाग में रहेगा नहीं। नौ दिन पढ़ने के बाद एग्जाम से एक दिन पहले सब तोते उड़ जाएंगे, ये सोचेंगे पता नहीं क्या पढ़ा था, याद नहीं आ रहा है कुछ, ऐसी सिचुएशन ना हो। बाकी ऑल द बेस्ट, मैं आपके लिए लगाऊं। कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए ये स्ट्रेटजी <clears throat> स्ट्रेटजी आपके लिए कितनी काम योग्य है और क्या सपोर्ट आपको चाहिए आपके हाफ ईयरली के लिए भी, क्योंकि हाफ ईयरली को थोड़ा फोकस कर लोगे तो प्रिपरेशन आपकी बाहर की भी हो जाएगी, बोर्ड की भी, लेकिन अभी तो युद्ध स्तर की रणनीति है, तो इसको करिए। कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या-क्या आपके इश्यूज हैं, मैं आपको गाइडेंस भी दूंगा और जबरदस्त पढ़ाई के मटेरियल भी आपके लिए बना रहा हूं। तो अगर आप ये चाहते हैं कि फिजिक्स आसान भाषा में आपको समझ में आए, वीडियो देख के न्यूमेरिकल निकले, तो झट से Arvind Academy चैनल को Subscribe कर लीजिए for top quality content. Thank you very much, wish you all the best.